Hello friends, PHYSICS CLASSES में आपका स्वागत है। आज मैं विद्युत स्टार्ट करने जा रहा हूँ। इस चैप्टर में आपको आवेश, धारा एवं प्रतिरोध आदि के बारे में बताया जाएगा। इस चैप्टर का सबसे पहला हेडिंग है ऊर्जा। क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है बोर्ड में कि ऊर्जा किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर होगा कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं।
ऊर्जा एक अदिश राशि होती है जिसका मात्रक जूल होता है।
अब नेक्स्ट हेडिंग है ऊर्जा के स्रोत। ऊर्जा के क्या-क्या स्रोत होते हैं उसके बारे में जान लीजिए जो आपके सिलेबस में है। ऊर्जा के निम्न स्रोत होते हैं: कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा। ये आपके ऊर्जा के मुख्य स्रोत हैं। जब हम कोयले को जलाते हैं तो उससे ऊर्जा प्राप्त होती है। पेट्रोलियम ऊर्जा पृथ्वी के अंदर से निकलने वाले कच्चे तेल को प्यूरिफाई करके पेट्रोल, डीजल और भी कई प्रकार के तेल बनाए जाते हैं जिसे हम पेट्रोलियम कहते हैं। तो उन तेलों को जलाने से हमें ऊर्जा मिलती है। इन तेलों का प्रयोग हम मोटरसाइकिल, कार, ट्रक आदि में ईंधन के रूप में करते हैं, जिससे उसे ऊर्जा मिलती है और वह एक स्थान से दूसरे स्थान तक चलती हैं। नेक्स्ट, प्राकृतिक गैस। घरों में प्रयुक्त होने वाले गैस जिससे हम भोजन पकाते हैं उनमें प्राकृतिक गैस का प्रयोग किया जाता है, जिससे भोजन पक जाता है। पवन ऊर्जा, गांव देहातों में जहां हवाएं बहुत तेज चलती हैं उन हवाओं को भी ऊर्जा के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसको रूपांतरित करने के लिए पवन चक्की का प्रयोग करते हैं। सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार होता है, क्योंकि सूर्य में निरंतर हाइड्रोजन के नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया के कारण निरंतर ऊर्जा उत्पन्न होती रहती है, जिसका प्रयोग हम सौर सेल के द्वारा घरों में बिजली का उपयोग करते हैं।
अब आपका नेक्स्ट हेडिंग है विद्युत ऊर्जा के स्रोत। विद्युत ऊर्जा किनके द्वारा उत्पन्न की जा सकती है, वो आपको इस हेडिंग में बताया जाएगा। पहला आपका विद्युत जनित्र, इसे डायनमो भी कहते हैं। डायनमो एक विद्युत यंत्र है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इसमें बंद कुंडली को
किसी चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है तो।
विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के कारण विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होती है। नेक्स्ट हेडिंग है विद्युत सेल। विद्युत सेल एक ऐसी विधि होती है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, जैसे शुष्क cell, Leclanche cell, Daniell cell, सीसा संचायक सेल आदि। नेक्स्ट है प्रकाश विद्युत सेल। यह एक ऐसी विधि होती है जो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इसमें सीजियम या पोटेशियम पर पराबैंगनी किरणें डालने से उनमें इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है, जिसके कारण विद्युत धारा उत्पन्न होती है। सौर बैटरी भी इसी सिद्धांत पर कार्य करता है। इसका उपयोग अंतरिक्ष यानों, कृत्रिम उपग्रह आदि में किया जाता है, क्योंकि वहाँ पर ऊर्जा के लिए कोई अन्य साधन आसानी से उपलब्ध नहीं होते हैं, इसलिए वहाँ पर प्रकाश विद्युत सेल का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है ताप युग्म। ताप युग्म एक ऐसा विद्युत उपकरण होता है जो दो विभिन्न धातुओं एंटीमनी व बिस्मथ की छड़ों के सिरों को जोड़कर एक बंद परिपथ बनाते हैं। इसमें दोनों संधियों पर ताप जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, जिसके कारण परिपथ में एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है और परिपथ में धारा प्रवाहित होने लगती है। विद्युत आवेश की आधुनिक परिभाषा। किसी चालक में बहने वाली धारा तथा समय के गुणनफल को वैद्युत आवेश कहते हैं। धारा को हम आई से दिखाते हैं, समय को टी से, तो वैद्युत आवेश Q बराबर I T. यदि चालक में बहने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या स्मॉल एन ज्ञात हो तो जो आवेश होगा Q equal to N E, जहाँ E एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश की मात्रा होती है।
अतः इन दोनों इक्वेशन को जब हम हल करते हैं तो I T बराबर एन ई लिखते हैं, जो आंकिक प्रश्नों को हल करने में यह सूत्र आपकी मदद करेगा। अतः इसे आप याद रखें। अब वैद्युत आवेश की इकाई या मात्रक। वैद्युत आवेश का जो मात्रक होता है वह एसआई पद्धति में कूलाम होता है, जिसे हम एम्पियर सेकेंड भी लिखते हैं, जबकि सीजीएस पद्धति में इसका मात्रक स्टेट कूलाम या फ्रैंकलाइन होता है। एक कूलाम बराबर तीन गुणे दस के घात नौ स्टेट कूलाम होता है। एक कूलाम आवेश बराबर तीन गुणे दस के घात नौ इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट आवेश बराबर एक बटा दस ई एम यू अर्थात इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट। नेक्स्ट हेडिंग है वैद्युत धारा। बोर्ड में हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है, विद्युत धारा किसे कहते हैं? इसकी परिभाषा होगी, किसी अनुप्रस्थ काट से प्रति एकांक समय में प्रवाहित होने वाले आवेश की मात्रा को विद्युत धारा कहते हैं। माना क्यू कूलाम आवेश अनुप्रस्थ काट से टी समय में गुजरता है तो विद्युत धारा बराबर आवेश बटे समय अर्थात I equal to Q upon T। विद्युत धारा का मात्रक। एसआई पद्धति के अनुसार विद्युत धारा एक मूल राशि होती है जिसका मात्रक कूलाम प्रति सेकंड या एम्पियर होता है। धारा घनत्व। धारा घनत्व होता क्या है उसकी परिभाषा जान लीजिए। किसी तार के प्रति एकांक क्षेत्रफल के लंबवत गुजरने वाली कुल धारा को हम धारा घनत्व कहते हैं। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, कोई तार है जिसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल ए है, जिसके लंबवत बहने वाली धारा आई है, तो इस तार के प्रत्येक बिंदु पर जो धारा घनत्व होगा जे, जे बराबर आई अपॉन ए। धारा घनत्व एक सदिश राशि होती है। यदि चालक का क्षेत्रफल उसमें बहने वाली धारा के लंबवत न होकर उससे थीटा कोण पर हो तो उस तार के क्षेत्रफल ए के लंबवत गुजरने वाले धारा घनत्व के लिए परिच्छेद क्षेत्रफल कैपिटल ए का लंबवत घटक ए कॉस थीटा लेते हैं। अतः धारा घनत्व स्मॉल जे बराबर I upon A cos theta, अतः I equal to J A cos theta, जिसे हम सदिश रूप में अगर लिखें तो I equal to vector J dot vector A, जो यहाँ बिंदी लगा हुआ है उसे हम डॉट पढ़ते हैं। अतः I equal to vector J dot vector A. धारा घनत्व का मात्रक एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर होता है तथा इसकी विमा एल के power minus two A.
Next heading है माध्य मुक्त पथ। माध्य मुक्त पथ होता क्या है उसके बारे में जान लीजिए। गैस के अणुओं द्वारा दो क्रमागत टक्करों के बीच औसत दूरी को माध्य मुक्त पथ या औसत टक्कर दूरी कहते हैं। माध्य मुक्त पथ को लेमडा से प्रदर्शित किया जाता है। अतः लेमडा बराबर गैस के अणु द्वारा कुल टक्करों में तय की गई कुल दूरी बटे टक्करों की संख्या। एग्जाम्पल से अब इसे समझते हैं। मान लीजिए कोई गेंद है जो एक बंद बॉक्स में रखा है। यदि गेंद एक गैस के अणु की तरह व्यवहार करे, गेंद को गति दी जाए तो वह दीवार से कई बार टकराता है। मान लीजिए दीवार से वह पांच बार टकराता है। टकराने के बाद उसकी दिशा परिवर्तित हो जाता है। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, कोई लाल गेंद है जो पहले दीवार से टकराता है, फिर दूसरी बार दीवार से टकराता है तो डी वन दूरी तय करता है, तीसरी बार दीवार से टकराता है डी थ्री, चौथी बार डी फोर। इस तरीके से वह क्रमशः कई बार दीवारों से टकराता है। अतः गेंद द्वारा पांच टक्करों में तय की गई दूरियां क्रमशः D one, D two, D three, D four है। तो गैस के अणु द्वारा माध्य मुक्त पथ लेमडा बराबर गैस के अणु द्वारा प्रत्येक टक्करों में तय की गई कुल दूरी बटे टक्करों की संख्या। अतः lambda equal to D one plus D two plus D three plus D four पूरे के बटे फोर। नेक्स्ट हेडिंग है गैस का माध्य मुक्त पथ किन किन राशियों पर निर्भर करता है। पहला, गैस का माध्य मुक्त पथ का मान गैस के घनत्व व्युत्क्रमानुपाती होता है। दूसरा, लेमडा का मान गैस के द्रव्यमान के समानुपाती होता है। तीसरा, लेमडा का मान गैस के ताप के समानुपाती होता है। और चौथा, लेमडा का मान गैस के दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है।
नेक्स्ट हेडिंग है श्रांति काल, रिलैक्सेशन टाइम। श्रांति काल होता क्या है उसकी परिभाषा जान लीजिए। मुक्त इलेक्ट्रॉनों द्वारा किन्हीं दो क्रमागत टक्करों के बीच लगे औसत समय को श्रांति काल कहते हैं। इसे हम टाउ से प्रदर्शित करते हैं, जिसका मान 10 के घात माइनस चौदह सेकंड होता है। मुक्त इलेक्ट्रॉनों में यह गति केवल ऊष्मीय ऊर्जा के कारण होता है, अतः इसकी गति को हम ऊष्मीय गति कहते हैं। ऊष्मीय गति या तापीय वेग का जो मान होता है वो लगभग 10 के घात पाँच मीटर प्रति सेकंड होता है। माना किसी क्षण धातु में उपस्थित स्मॉल एन मुक्त इलेक्ट्रॉनों का ऊष्मीय वेग क्रमशः vector u one, vector u two, vector u three dot dot vector u n है तो मुक्त इलेक्ट्रॉनों का औसत ऊष्मीय वेग शून्य होता है, अर्थात vector u one plus vector u two plus vector u three dot dot plus vector u n बटे एन इक्वल टू जीरो। संक्षेप रूप में मुक्त इलेक्ट्रॉनों के लिए ऊष्मीय या तापीय वेग स्मॉल you का मान 10 के घात पाँच मीटर प्रति सेकंड होता है। औसत तापीय वेग u bar equal to zero. अपवाह वेग या अनुगमन वेग वी डी इक्वल टू दस के घात माइनस चार मीटर प्रति सेकंड। माध्य मुक्त पथ लेमडा इक्वल टू दस के घात माइनस नौ मीटर तथा श्रांति काल टाउ इक्वल टू दस के घात माइनस चौदह सेकंड होता है। नेक्स्ट हेडिंग है अनुगमन वेग अर्थात ड्रिफ्ट वेलोसिटी। अनुगमन वेग होता क्या है उसके बारे में जान लीजिए। जब किसी तार को बैटरी से जोड़ते हैं तो बैटरी का विभव इलेक्ट्रॉन को तीव्र गति नहीं दे पाता है तथा यह निम्न विभव से उच्च विभव वाले सिरे की ओर एक नियत वेग ही दे पाता है।
इसी नियत वेग को अपवाह वेग या अनुगमन वेग कहते हैं, जिसे हम स्मॉल वी डी से प्रदर्शित करते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो इसकी परिभाषा होगी, जब किसी चालक में धारा प्रवाहित की जाती है तो चालक में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन एक निश्चित वेग 10 के घात माइनस चार मीटर पर सेकंड के वेग से गति करने लगता है। इस नियत वेग को ही अपवाह वेग या अनुगमन वेग कहते हैं, जिसे हम वी डी से प्रदर्शित करते हैं। इसका मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है।
नेक्स्ट हेडिंग है अनुगमन वेग तथा वैद्युत धारा में संबंध, अर्थात relation between drift velocity and electric current. जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, कोई तार है जिसके अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल कैपिटल ए है। तार के भीतर वैद्युत क्षेत्र वेक्टर ई स्थापित है। इस वैद्युत क्षेत्र के कारण मुक्त इलेक्ट्रॉन क्षेत्र के विपरीत दिशा में स्मॉल we D अनुगमन वेग से गति करते हैं। यदि स्मॉल टी समय में प्रवाहित होने वाले आवेश की कुल मात्रा स्मॉल क्यू हो तो चालक में बहने वाली धारा I equal to Q upon T। धारा I को स्मॉल I तथा कैपिटल I से भी प्रदर्शित किया जाता है। माना चालक के प्रति एकांक आयतन में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या स्मॉल एन है। चालक के परिच्छेद क्षेत्रफल कैपिटल ए से प्रति सेकंड प्रवाहित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या स्मॉल we D लंबाई के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन द्वारा एक सेकंड में जो चली गई दूरी होगी वो वी डी होगी। चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, तो चाल यहाँ अनुगमन वेग वी डी लेंगे तथा लंबाई नहीं मालूम है, समय टी एक सेकंड, अतः लंबाई equal to V D into one तो हो जाएगा वी डी. चूँकि तार एक बेलन के रूप में होता है, अतः बेलन का जो आयतन होता है वह पाई आर स्क्वायर एच होता है, अर्थात पाई आर स्क्वायर को हम परिच्छेद क्षेत्रफल कैपिटल ए ले लेते हैं, ऊंचाई की जगह वी डी रखेंगे तो ए इंटू वी डी हो जाएगा। अतः बेलन से प्रति सेकंड प्रवाहित होने वाले मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन ए वी डी होगी। तो टी सेकंड में ए परिच्छेद से गुजरने वाले कुल इलेक्ट्रॉन की संख्या N A V D into T होगी। अतः टी सेकंड में ए परिच्छेद से गुजरने वाले कुल आवेश की मात्रा हम जानते हैं Q बराबर एन ई होता है। यहाँ एन कैपिटल लेंगे जिसका मान small N A V D into T के बराबर है। अतः Q equal to small N A V D into T into small E होगा। Q का मान समीकरण एक में रख दे। समीकरण एक से I बराबर Q upon T है, अतः small N A V D into T into E पूरे के बटे टी, टी से टी कट जाएगा, अतः I equal to N E A V D होगा। यही वैद्युत धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध का सूत्र है, जहां N electron की संख्या है, स्मॉल ई एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश है, कैपिटल A अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल है तथा वी डी अनुगमन वेग है। नेक्स्ट हेडिंग है अनुगमन वेग तथा धारा घनत्व में संबंध। माना किसी चालक छड़ में धारा घनत्व स्मॉल जे तथा अनुगमन वेग स्मॉल we D है, तो धारा घनत्व के सूत्र से J बराबर I upon E। चूँकि हम जानते हैं धारा I बराबर N E A V D होता है, जिसका मान हम यहाँ रख देते हैं, तो A से A cut जाता है, अतः J equal to N E V D मिलता है, अतः V D equal to J upon N E। यही धारा घनत्व तथा अनुगमन वेग में संबंध है। नेक्स्ट हेडिंग है विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी। जब किसी चालक तार में धारा प्रवाहित की जाती है तो तार के भीतर उत्पन्न किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता E तथा धारा घनत्व J के अनुपात को चालक पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता कहते हैं, जिसे हम रो से प्रदर्शित करते हैं। प्रतिरोधकता रो बराबर E अपॉन जे होता है।
माना किसी चालक तार की लंबाई स्मॉल एल
तथा अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल कैपिटल ए है तथा इसके सिरों के बीच का विभवांतर कैपिटल वी लगाने पर उसमें कैपिटल I धारा प्रवाहित होती है तथा तार के सभी बिंदुओं पर धारा घनत्व स्मॉल जे तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैपिटल ई का मान नियत है। अतः वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता E equal to V upon L विभव प्रवणता के सूत्र से लेते हैं तथा धारा घनत्व के सूत्र से J बराबर I upon A।
अतः चालक तार का विशिष्ट प्रतिरोध
rho equal to E upon J, E बराबर V upon L तथा J बराबर I upon A रखने पर A आपका ऊपर चला जाता है और L नीचे हो जाता है, अतः rho equal to V upon I into A upon L। Ohm के नियम से V upon I बराबर चालक का प्रतिरोध कैपिटल R होता है, अतः rho equal to R A upon L।
यह आपका विशिष्ट प्रतिरोध का सूत्र है। जब हमें वैद्युत प्रतिरोध प्रति एकांक क्षेत्रफल तथा तार की लंबाई दिया हो, इस सूत्र को कक्षा 10 में आपको बताया गया है। विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक ओम मीटर होता है तथा इसका विमी सूत्र M L three T minus three A minus two होता है।
चालक की त्रिज्या स्मॉल are ज्ञात हो तो उस चालक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल capital A equal to pi small r square होता है। Rho equal to R A upon L, अतः ए का मान यहाँ रख देते हैं तो rho equal to R into pi small r square upon L.
Next heading है विशिष्ट चालकता, स्पेसिफिक कंडक्टेंस। विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को उस पदार्थ की विशिष्ट चालकता कहते हैं जिसे हम न्यू से प्रदर्शित करते हैं। विशिष्ट चालकता nu equal to one upon rho होता है। चूँकि हम जानते हैं rho equal to E upon J होता है, अतः nu equal to one upon E upon J, J ऊपर चला जाता है तो nu equal to J upon E, अतः जे बराबर न्यू ई। यही धारा घनत्व तथा विशिष्ट चालकता में संबंध है, जहां जे आपका धारा घनत्व, न्यू विशिष्ट चालकता तथा ई वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। विशिष्ट चालकता का मात्रक ओम इनवर्स मीटर इनवर्स होता है।
इसकी विमा m के पावर माइनस वन, एल के पावर माइनस थ्री, टी के पावर थ्री, ए के पावर टू होता है।
नेक्स्ट हेडिंग है आवेश वाहकों की गतिशीलता। किसी आवेश वाहक के अनुगमन वेग Vd तथा आरोपित वैद्युत क्षेत्र कैपिटल ई के अनुपात को आवेश वाहक की गतिशीलता कहते हैं। इसे हम म्यू से प्रदर्शित करते हैं। म्यू बराबर स्मॉल we D बटे कैपिटल ई, इसे हम समीकरण एक मान लेते हैं। तथा किसी धातु में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग जो होता है V D equal to capital E small E tau बटे एम। अतः मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता mu equal to capital E small E tau बटे एम पूरे के बटे ई, ई से ई कैंसिल हो जाता है, अतः mu equal to ई टाउ बटे एम। यह समीकरण दो होता है। इसे हम आवेश वाहक के प्राचल का समीकरण भी कहते हैं। अतः आवेश वाहक की जो गतिशीलता होती है वह आरोपित वैद्युत क्षेत्र पर निर्भर नहीं करता है। इसका मान सदैव धनात्मक होता है तथा इसका मात्रक मीटर स्क्वायर प्रति सेकंड वोल्ट या मीटर कुलाम प्रति सेकंड न्यूटन होता है। नेक्स्ट हेडिंग है गतिशीलता पर ताप का प्रभाव। चूँकि हम जानते हैं mu equal to small E tau बटे एम, स्मॉल ई इलेक्ट्रॉन पर आवेश है तथा स्मॉल एम इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है जो एक नियतांक है, अतः म्यू प्रोपोर्शनल टाउ। चूँकि हम जानते हैं कि धात्विक चालक का ताप बढ़ाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों की वर्ग माध्य मूल चाल बढ़ जाती है, क्योंकि वी आर एम एस अर्थात velocity root mean square proportional under root capital T, अतः वर्ग माध्य मूल चाल बढ़ाने पर इलेक्ट्रॉनों की धनायनों से प्रति सेकंड टक्करों की संख्या बढ़ जाती है, जिसके कारण श्रांति काल का मान घट जाता है, अतः गतिशीलता भी घट जाती है। अतः स्पष्ट है कि ताप बढ़ाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता का मान घट जाता है।
नेक्स्ट हेडिंग है गतिशीलता तथा वैद्युत धारा या धारा घनत्व में संबंध। गतिशीलता mu equal to V D upon E, जहाँ वी डी अनुगमन वेग तथा ई वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता तथा म्यू गतिशीलता है। चूँकि हम जानते हैं अनुगमन वेग V D equal to I upon A N E, अतः mu equal to I upon E A N small E, यह गतिशीलता तथा धारा में संबंध है। चूँकि हम जानते हैं धारा घनत्व J equal to I upon A होता है, अतः उपरोक्त समीकरण में आई अपॉन ए के स्थान पर J का मान रखने पर म्यू बराबर J upon capital E small N small E होगा। यह गतिशीलता तथा धारा घनत्व में संबंध है। नेक्स्ट हेडिंग है अनुगमन वेग या अपवाह वेग के आधार पर ओम के नियम की उत्पत्ति। यह जो हेडिंग है यह 2019 के बोर्ड में पूछा गया था, अतः यह बोर्ड के लिए सबसे इम्पोर्टेंट हेडिंग है जिसे आप बहुत अच्छे से देखेंगे। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, कोई स्मॉल एल लंबाई का तार लेते हैं जिसके अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल कैपिटल ए, तार के भीतर कैपिटल ई वैद्युत क्षेत्र स्थापित किया जाता है।
जिसके विपरीत दिशा में इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते हैं। यदि चालक के प्रति एकांक आयतन में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या स्मॉल एन तथा चालक छड़ के सिरों पर कैपिटल वी विभवांतर स्थापित करें तो उसमें उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन स्मॉल वी डी वेग से गति करने लगते हैं। अतः चालक के सिरों पर विभवांतर लगाने से उसमें उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता capital E equal to V upon L विभव प्रवणता के सूत्र से इसे समीकरण एक मान लेते हैं। चालक में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉनों पर कार्य करने वाला वैद्युत बल F equal to capital E into small e वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के सूत्र से E equal to F upon Q, जहां Q की जगह स्मॉल ई रखा गया है। यदि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान स्मॉल एम हो तो उस पर लगने वाले बल के कारण इलेक्ट्रॉन में उत्पन्न त्वरण
F equal to M alpha.
Newton के गति विषयक द्वितीय नियम से F equal to M A,
अतः alpha equal to F by M. F का मान समीकरण दो से रखने पर alpha equal to capital E into small e बटे एम, जिसे समीकरण तीन मान लेते हैं।
चूँकि चालक में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन निरंतर आयनों से आपस में टकराते रहते हैं, यदि मुक्त इलेक्ट्रॉनों की धनायनों से दो क्रमागत टक्करों का औसत समय या श्रांति काल टाउ हो तो दो क्रमागत टक्करों के बीच मुक्त इलेक्ट्रॉनों के वेग में होने वाली वृद्धि
अल्फा टाउ होगी।
यदि चालक में उपस्थित एन मुक्त इलेक्ट्रॉन के प्रारंभिक तापीय वेग क्रमशः u1, u2, u3 dot dot un तथा श्रांति काल के बाद उनके वेग क्रमशः v1, v2, v3 dot dot vn हो जाते हैं तो गति के पहले समीकरण से v1 equal to u1 plus
alpha tau,
v2 equal to u2 plus
alpha tau,
v3 equal to u3 plus
alpha tau
dot dot vn equal to un plus हो जाएगा।
alpha tau
चूँकि हम जानते हैं कि सभी इलेक्ट्रॉनों के औसत वेग को अनुगमन वेग कहते हैं।
अतः मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग V D equal to V one plus V two plus V three plus dot dot V N बटे N. V one, V two, V three और वी एन के मान रखने पर U one plus alpha tau plus U two plus alpha tau plus U three plus alpha tau dot dot U N plus alpha tau पूरे के बटे एन। अब U one, U two, U three dot dot U N को एक तरफ जोड़ लेते हैं। अतः U one plus U two plus U three plus dot dot U N बटे N plus alpha tau plus alpha tau plus alpha tau plus dot dot N bar बटे एन। किंतु हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉनों का औसत तापीय वेग शून्य होता है। अतः U one plus U two plus U three plus dot dot U N पूरे के बटे एन बराबर जीरो। अतः V D equal to N into alpha tau बटे एन। चूँकि अल्फा टाउ को एन बार जोड़ा गया था, अतः एन इंटू अल्फा टाउ हो जाता है। एन से एन कैंसिल हो जाएगा, अतः V D equal to alpha tau, alpha बराबर वी डी बटे टाउ। अल्फा का मान समीकरण तीन में रखने पर वी डी बटे tau equal to capital E small E बटे एम, अतः वी डी बराबर capital E into small E tau बटे एम। इसे समीकरण चार मान लेते हैं। समीकरण एक में ई का मान रखने पर अतः V D equal to capital V small E tau बटे एम इंटू एल। यही अनुगमन वेग तथा विभवांतर में संबंध है। इसे हम समीकरण पाँच मान लेते हैं। चूँकि हम जानते हैं कि अनुगमन वेग तथा धारा के बीच संबंध जो होता है V D equal to capital I बटे capital A small N small E, जिसे हम समीकरण छः मान लेते हैं। समीकरण पाँच और समीकरण छः से तुलना करने पर दोनों का एल एच एस समान है, अतः आर एच एस भी समान होगा। तो capital V small E tau बटे एम एल बराबर I upon capital A N small E. इसे हम थोड़ा रीअरेंज कर देते हैं। V upon I equal to M L बटे capital A small N small E square tau. किसी निश्चित ताप पर एम एल बटे A N E square tau का मान नियतांक होता है, जिसे चालक का प्रतिरोध कैपिटल आर कहते हैं। अतः R equal to M L upon capital A N small E square tau. अतः इसका मान ऊपर रखने पर V upon I equal to capital R नियतांक। यही ओम का नियम है। ऊपर जो सूत्र R बराबर एम एल बटे capital A N small E square tau दिया है, इसे हम प्रतिरोध के प्राचल का समीकरण भी कहते हैं।
वैद्युत प्रतिरोध की परिभाषा यानी डिफिनीशन ऑफ इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस। प्रतिरोध होता क्या है अब उसके बारे में जान लीजिए। जब किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो चालक के मार्ग में जो रुकावट आता है उसे चालक का प्रतिरोध कहते हैं। प्रतिरोध यानी resistance equal to voltage upon current, यानी प्रतिरोध बराबर विभवांतर बटे धारा। दूसरे शब्दों में इसकी परिभाषा की बात करें तो किसी चालक पर आरोपित विभवांतर तथा उसमें प्रवाहित होने वाली धारा के अनुपात को चालक का प्रतिरोध कहते हैं। यह एक अदिश राशि होती है जिसका एसआई मात्रक ओम होता है, जो जर्मनी के भौतिकविद जॉर्ज साइमन ओम के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट है प्रतिरोधों के प्रकार। प्रतिरोध मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, पहला फिक्स रजिस्टर, दूसरा वेरिएबल रजिस्टर। फिक्स रजिस्टर जिसका रेजिस्टेंस फिक्स होता है उसे हम फिक्स रजिस्टर कहते हैं। वेरिएबल रजिस्टर जिसका रेजिस्टेंस बदल सकते हैं, अर्थात उसे अपनी आवश्यकता अनुसार कम या अधिक कर सकते हैं।
नेक्स्ट हेडिंग है वैद्युत चालकता, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। वैद्युत प्रतिरोध के व्युत्क्रम को वैद्युत चालकता कहते हैं। इसे हम कैपिटल जी से प्रदर्शित करते हैं। वैद्युत चालकता capital G equal to one upon capital R. Ohm के नियम से अगर चले तो R equal to V upon I होता है, जिसका मान यहाँ रख दे तो G बराबर I बटे V हो जाता है। इसका मात्रक ओम इनवर्स या मोह या साइमन होता है। इसका विमी सूत्र m के पावर माइनस वन, एल के पावर माइनस टू, टी के पावर थ्री, ए के पावर टू होता है।
नेक्स्ट हेडिंग है वैद्युत प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक, फैक्टर्स अफेक्टिंग इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस। वैद्युत प्रतिरोध को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं अब उसके बारे में जान लेते हैं।
वैद्युत प्रतिरोध निम्न कारकों पर निर्भर करता है। पहला, लंबाई पर। किसी पदार्थ का प्रतिरोध उसकी लंबाई के समानुपाती होता है, अर्थात जब हम लंबाई को बढ़ाते हैं तो प्रतिरोध बढ़ जाता है तथा जब लंबाई को घटाते हैं तो चालक का प्रतिरोध कम हो जाता है। अतः R proportional small L. Next है अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर। किसी चालक का प्रतिरोध उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, अर्थात चालक तार जितना अधिक मोटा होगा उस तार का प्रतिरोध उतना ही कम होता है, जबकि पतले तार का प्रतिरोध उतना ही अधिक होता है। नेक्स्ट है पदार्थ की प्रकृति पर। भिन्न भिन्न पदार्थों के लिए प्रतिरोध भिन्न भिन्न होता है, जैसे तांबे का प्रतिरोध एल्युमिनियम के प्रतिरोध से कम होता है। नेक्स्ट है तापमान पर। किसी पदार्थ के प्रतिरोध पर तापमान का बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। यदि तार का ताप बढ़ता है तो उस चालक का प्रतिरोध भी बढ़ता है, जबकि अर्धचालकों एवं अचालकों का प्रतिरोध घट जाता है। नेक्स्ट हेडिंग है ओम का नियम, या इसे इंग्लिश में कहें तो ओम्स लॉ।
जर्मनी के भौतिकविद जॉर्ज साइमन ओम ने सन 1827 ईस्वी में इस नियम का प्रतिपादन किया। उन्होंने बताया कि
यदि किसी चालक के भौतिक अवस्था में अर्थात उसके ताप में कोई परिवर्तन नहीं किया जाए तो किसी प्रतिरोधक के सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है, अर्थात V proportional I। Proportional हटाते हैं तो एक नियतांक आता है कैपिटल आर, अतः V equal to capital R into I, जहां आर एक अनुक्रमानुपाती नियतांक है जिसे चालक का प्रतिरोध कहते हैं।
अतः R equal to V upon I equal to नियतांक। ओम का नियम ऐसी वस्तुओं के प्रतिरोध को परिभाषित करता है जिनको अब ओमी प्रतिरोध कहते हैं। ओमी प्रतिरोध का जो एग्जाम्पल है वो चालक का लिया जाता है। वैद्युत अभियांत्रिकी एवं इलेक्ट्रॉनिक्स में प्रयुक्त होने वाली कुछ ऐसी युक्तियाँ होती हैं जो ओम के नियम का पालन नहीं करती हैं, जिन्हें हम अनओमी परिपथ कहते हैं। जैसे डायोड एवं ट्रायोड अनओमी युक्तियाँ होती हैं।
जब किसी धातु चालक में प्रवाहित होने वाली धारा तथा उसके सिरों के बीच विभवांतर के बीच ग्राफ खींचते हैं तो एक सीधी लाइन प्राप्त होती है। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, एक्स एक्सिस वोल्टेज V को प्रदर्शित करता है और वाई एक्सिस धारा आई को प्रदर्शित करता है। किसी धातु चालक के लिए जो इनके बीच ग्राफ होता है वो OP प्रदर्शित करता है, जो एक सीधी लाइन है। अतः V upon I equal to R जो कांस्टेंट होता है। अर्थात जैसे जैसे वोल्टेज का मान बढ़ाते हैं उसमें प्रवाहित होने वाली धारा भी बढ़ती रहती है। नेक्स्ट हेडिंग है प्रतिरोधों का संयोजन, यानी कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस। प्रतिरोधों का संयोजन अर्थात दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को आपस में जोड़ने की विधि। सामान्यतः प्रतिरोधों को जोड़ने की मुख्यतः दो विधियाँ होती हैं। पहला श्रेणी क्रम संयोजन, दूसरा समांतर क्रम या पार्श्व क्रम संयोजन। तो पहला हेडिंग है श्रेणी क्रम संयोजन यानी सीरीज कॉम्बिनेशन। जब दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को इस प्रकार जोड़ा जाए कि उनमें बहने वाली धारा का मान समान हो तो इस प्रकार के प्रतिरोधों के संयोजन को श्रेणी क्रम संयोजन कहते हैं। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, तीन चालक तार हैं जिनके प्रतिरोध क्रमशः R1, R2 व R3 हैं, जिन्हें श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। श्रेणी क्रम में जोड़ने के लिए पहले चालक के प्रतिरोध R1 पहले सिरे को बैटरी के धन सिरे से तथा इसका दूसरा सिरा दूसरे प्रतिरोध R2 के पहले सिरे से तथा दूसरे प्रतिरोध R2 का दूसरा सिरा तीसरे प्रतिरोध R3 के पहले सिरे से जोड़ देते हैं। इसी प्रकार तीन से अधिक प्रतिरोधों को संयोजित किया जाता है तथा अंतिम प्रतिरोध के दूसरे सिरे को बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ दिया जाता है। चूँकि यहाँ तीन ही प्रतिरोध हैं, अतः तीसरे प्रतिरोध का दूसरा सिरा बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ दिया गया है। अतः चित्र के अनुसार माना तीन प्रतिरोध R1, R2 व R3 हैं, जिन्हें श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। तीनों प्रतिरोधों में धारा का मान I समान प्रवाहित हो रहा है तथा
इनके सिरों के बीच के विभवांतर क्रमशः V1, V2 व V3 है। तो ओम के नियम से V1, V2 व V3 का मान निकालते हैं। अतः ओम के नियम से हम जानते हैं V equal to I R होता है। अतः V1 equal to I R one, V two equal to I R two तथा V three equal to I R three. क्योंकि परिपथ का कुल विभवांतर वी एस है, अतः V S equal to V one plus V two plus V three. V one व we to के मान रखने पर V S equal to I R one plus I R two plus I R three. I common ले लेते हैं, अतः V S equal to I bracket में R one plus R two plus R three. यदि पूरे परिपथ का तुल्य प्रतिरोध कैपिटल आर हो तो V S equal to I R, इसे हम समीकरण दो मान लेते हैं। वी एस का मान ऊपर समीकरण एक में रखने पर अतः I R equal to I bracket में R one plus R two plus R three. I से आई कैंसिल हो जाता है, अतः R equal to R one plus R two plus R three. यह प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम संयोजन के तुल्य प्रतिरोध का सूत्र होता है। अतः समीकरण से यह निष्कर्ष निकलता है कि श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध का मान सभी चालकों के अलग-अलग प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। यहाँ पे जो ऊपर समीकरण दिया गया वो केवल तीन प्रतिरोधों के लिए है। इसी प्रकार तीन से अधिक प्रतिरोधों को अगर श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो सभी प्रतिरोधों को आगे हम जोड़ते चलते हैं। श्रेणी क्रम संयोजन का निष्कर्ष। पहला, सभी प्रतिरोधों में समान धारा प्रवाहित होती है। दूसरा, परिपथ का कुल विभवांतर सभी प्रतिरोधों के विभवांतर के योग के बराबर होता है। तीसरा, तुल्य प्रतिरोध का मान सभी प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। और लास्ट, तुल्य प्रतिरोध का मान परिपथ में उपस्थित सबसे बड़े प्रतिरोध के मान से भी अधिक होता है। नेक्स्ट हेडिंग है समांतर क्रम संयोजन, पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस। जब दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को इस प्रकार संयोजित किया जाए कि प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर का मान समान हो, तो इस प्रकार के संयोजन को समांतर क्रम संयोजन कहते हैं। इसमें प्रतिरोधों को इस प्रकार जोड़ा जाता है कि प्रतिरोधों के एक तरफ के सभी सिरे एक बिंदु से तथा दूसरे तरफ के सभी सिरे दूसरे बिंदु से जुड़े होते हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। तीन चालक तार जिनके प्रतिरोध क्रमशः R1, R2 व R3 हैं, जिन्हें समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो इन प्रतिरोधों के एक सिरे यानी लेफ्ट साइड के सिरे बैटरी के धन सिरे से तथा सभी प्रतिरोधों के दूसरे सिरे यानी राइट साइड के सिरे बैटरी के ऋण सिरे से जोड़ दिया जाता है। इनमें सभी प्रतिरोधों के सिरों के बीच का विभवांतर V होता है। V से प्रवाहित होने वाली धारा उनके प्रतिरोधों R1, R2 व R3 के अनुसार क्रमशः I1, I2 व I3 में बढ़ जाती हैं।
अतः ओम के नियम से पहले प्रतिरोध R1 में प्रवाहित होने वाली धारा I1 equal to V upon R one, दूसरे प्रतिरोध में प्रवाहित होने वाली धारा I2 equal to V upon R two तथा तीसरे प्रतिरोध में प्रवाहित होने वाली धारा I3 equal to V upon R three. चूँकि परिपथ में प्रवाहित होने वाली कुल धारा I है, अतः I equal to I one plus I two plus I three.
I one, I two व I three के मान रखने पर I equal to V upon R one plus V upon R two plus V upon R three, इसे समीकरण एक मान लेते हैं। यदि परिपथ का तुल्य प्रतिरोध कैपिटल आर हो तो I equal to V upon R, इसे समीकरण दो मान लेते हैं। I का मान उपरोक्त समीकरण एक में रखने पर V upon R equal to V bracket में one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, V से भी कैंसिल हो जाता है। अतः one by R equal to one by R one plus one by R two plus one by R three. अतः हम कह सकते हैं कि प्रतिरोधों के समांतर क्रम में तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रमों के योग के बराबर होता है। निष्कर्ष। पहला, समांतर क्रम संयोजन में सभी प्रतिरोधों के सिरों पर विभवांतर का मान समान होता है। दूसरा, तुल्य प्रतिरोध का व्युत्क्रम सभी प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के योग के बराबर होता है। तीसरा, समांतर क्रम संयोजन में जुड़े सबसे कम प्रतिरोध में सबसे अधिक धारा बहती है, जबकि सबसे अधिक प्रतिरोध में सबसे कम धारा प्रवाहित होती है। चौथा, समांतर क्रम संयोजन का तुल्य प्रतिरोध परिपथ में उपस्थित सबसे कम प्रतिरोध से भी कम होता है।
नेक्स्ट हेडिंग है कार्बन वर्ण कोड। कार्बन वर्ण कोड होता क्या है उसके बारे में जान लीजिए। इलेक्ट्रॉनिक परिपथों में जब हमें अति उच्च प्रतिरोध जैसे किलो ओम, मेगा ओम की आवश्यकता होती है तो हम दो या दो से अधिक प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़कर बनाते हैं। किंतु धात्विक चालकों से अति उच्च ओम के प्रतिरोध बनाने में कठिनाई होती है तथा हमें अत्यधिक लंबाई की आवश्यकता होती है जो बनाना संभव नहीं है। अतः इनके स्थान पर अर्धचालक पदार्थों से हम प्रतिरोधों को बनाते हैं, जिसमें सबसे अच्छा हमारा कार्बन अर्धचालक होता है। अतः इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में प्रायः कार्बन प्रतिरोध का उपयोग किया जाता है, जिसके कारण इसके मान बहुत अधिक प्राप्त होते हैं। इन प्रतिरोधों के मान को प्रदर्शित करने के लिए वर्ण कोड की आवश्यकता होती है।
Class 12th में हमें सिर्फ फोर बैंड कार्बन प्रतिरोध के बारे में पढ़ना है। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, कोई कार्बन प्रतिरोध है जिनके मान को प्रदर्शित करने के लिए इन पर चार विभिन्न रंगों की पट्टियां लगाई गई हैं। इन पट्टियों को हम बैंड कहते हैं। अब इसमें चार बैंड हैं जिनके कलर अलग-अलग हैं।
चित्र में दिखाए गए चार विभिन्न रंगों की धारियां या पट्टियां या बैंड को क्रमशः ए, बी, सी व डी से प्रदर्शित करते हैं, जिनमें प्रथम दो पट्टियां ए और बी के रंग प्रतिरोध के प्रथम दो सार्थक अंक या अंकी मान को निर्धारित करते हैं तथा तीसरी पट्टी सी द्वितीयक सार्थक अंक के बाद आने वाले शून्यों की संख्या अर्थात 10 के घात को निर्धारित करती हैं, जिसे हम गुणक कहते हैं, तथा चौथी पट्टी डी का रंग उस प्रतिरोध में होने वाले संभावित त्रुटि को व्यक्त करती है, जिसे हम टॉलरेंस या सहनशीलता कहते हैं। अतः किसी कार्बन प्रतिरोध का जो मान निकालते हैं उसके लिए सूत्र है R equal to A B गुणे दस के घात सी
plus minus D percent. Carbon प्रतिरोध की गणना करने के लिए हमें निम्न बातों का ध्यान रखना होगा। पहला, सर्वप्रथम प्रतिरोध को इस प्रकार पकड़े कि पास पास वाले पट्टियां या रिंग या बैंड बाईं तरफ हमेशा आ जाएं। दूसरा, प्रतिरोध पर बनी रिंगों के कलर की पहचान सही से करना चाहिए। तीसरा, सारणी में दर्शाए गए कलर या रंग के अनुसार प्रतिरोध का मान रखें। प्रथम रिंग एवं द्वितीय रिंग प्रतिरोध के मान के प्रथम दो अंक एवं तीसरी रिंग प्रतिरोध का गुणांक तथा चौथी रिंग सहनशीलता दर्शाता है। जैसे यदि किसी प्रतिरोधक पर क्रमशः हरी, बैंगनी, नारंगी एवं चांदी की धारियां बनी हैं तो तालिका से हरी को पाँच, बैंगनी को सात, नारंगी को दस के घात तीन तथा चांदी को दस परसेंट लिखा जाता है। सारणी क्या है वो मैं आगे बतला देता हूँ। अतः इसका तात्पर्य है कि उस प्रतिरोध का मान पाँच सात गुणे दस के घात तीन प्लस माइनस दस परसेंट ओम होगा। सावधानियां, हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए वो चीज़ जान लीजिए। पहला, रिंग के कलरों को सावधानी पूर्वक पहचानना चाहिए। दूसरा, कलर का सही मान रखना चाहिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, निम्न कार्बन प्रतिरोध का मान ज्ञात कीजिए। जैसा कि नीचे चित्र में कोई कार्बन प्रतिरोध दिखाया गया है जिसका मान हमें ज्ञात करना है। इसके मान को ज्ञात करने से पहले हम सारणी देख लेते हैं। सारणी को कैसे याद करना है वो भी मैं बतला देता हूँ। जैसा कि सारणी दिया गया है, पहला कलर अर्थात रंग, दूसरा डिजिट अर्थात अंकीय मान, तीसरा मल्टीप्लायर अर्थात गुणक, चौथा टॉलरेंस अर्थात सहनशीलता। अब इसमें विभिन्न रंग दिए गए हैं जिनके अंकीय मान, गुणक और सहनशीलता दी गई है। पहला रंग है ब्लैक, जिसका अंकीय मान जीरो होता है और गुणक दस के घात जीरो होता है। दूसरा ब्राउन, जिसका अंकीय मान एक, गुणक दस के घात एक, सहनशीलता एक प्रतिशत। तीसरा रेड, जिसका अंकीय मान दो, गुणक दस के घात दो, सहनशीलता दो प्रतिशत। इन रंगों का क्रम अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि जो इनका अंकीय मान है, जैसे काला अर्थात ब्लैक का जीरो, जिसका गुणक हम दस के घात जीरो ले लेते हैं। भूरा यानी ब्राउन, जिसका अंकीय मान एक, उसे दस के घात एक लिखा गया है। अर्थात जो अंकीय मान है वह गुणक
के दस के घात पर चले जाते हैं। इन रंगों को याद करने का एक ट्रिक है, B B Rai great boy very good wife. अर्थात इसमें जो कैपिटल लेटर में लिखा गया है बी, बी अर्थात ब्लैक, फिर बी है तो बी का ब्राउन, आर से रेड, ओ से ऑरेंज, वाई से येलो, जी से ग्रीन, बी से ब्लू, वी से वायलेट, जी से ग्रे और डब्लू से वाइट। इन रंगों के जो क्रम है वो उनके लिए ये सिंबल होता है, अतः इसे हम बहुत अच्छे से याद कर लेंगे। जो ग्रेट शब्द है उसका जी जो कैपिटल में लिखा गया है जो ग्रीन रंग को प्रदर्शित करता है। तो जो हमें एग्जाम्पल दिया गया था उसमें पहला रंग है हरा, हरा का जो अंकी मान होता है वो पाँच होता है। दूसरा रंग लाल है जिसका अंकी मान दो है। तीसरा रंग सुनहरा यानी गोल्ड है जिसका गुणक दस के घात माइनस एक होता है। और चौथा रंग सिल्वर अर्थात चांदी है जिसकी सहनशीलता दस प्रतिशत है। अतः दिए गए कार्बन रजिस्टर का प्रतिरोध निम्न होगा 52 गुणे दस के घात माइनस वन अर्थात zero point one plus minus दस प्रतिशत, जिसे हम पाँच दशमलव दो प्लस माइनस दस प्रतिशत लिखते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है कार्बन रजिस्टर की विशेषताएं। अब इसमें गुण पढ़ते हैं। पहला है इसका आकार बहुत छोटा अर्थात छः एम एम गुणे एक एम एम तक होता है। यह वजन में बहुत हल्का होता है अर्थात इसे एक ग्राम तक का भी बनाया जाता है। तीसरा, एक मेगा ओम या उससे अधिक के रजिस्टर बनाना आसान होता है तथा हाई फ्रिक्वेंसी के सर्किट के लिए अधिक उपयोगी होता है। पांचवा, इसका तापमान गुणक जीरो दशमलव दो से जीरो दशमलव एक होता है। अब इसके अवगुण की भी बात कर लें। यह तापमान एवं नमी से प्रभावित होता है। दूसरा, इसकी करंट वहन क्षमता कम होती है अर्थात इनकी वोल्टेज दो वाट तक होती है। और तीसरा, दो ओम से कम मान का कार्बन रजिस्टर बनाना कठिन होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबा लें, जिससे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और इस वीडियो को लाइक कमेंट करने के बाद अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें।